हलो स्टुडेंट्स मैं हुग प्रिया शर्मा और स्वागत है आपका हमारे नव भारती परिवार में हम लोग उने क्लास 12 की केमिस्ट्री का सर्फेज केमिस्ट्री जो है चैप्तर ले रखा है आज जो टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे एड्जॉप्शन आइसो थाम एड्जॉप्शन आइसो थाम का फुल नेम है इसके देखते हैं इसके अंदर क्या है और क्या हमें चीज़े सीखने को मिलेगी तो देखिए क्या कहता है Frandlich Adsorption Isothurn Basically इसके अंदर ये बताया गया है कि सबसे ज़्यादा जो है अगर हम चाहते हैं कि Gas का Adsorption ज़्यादा हो सरफेस पे Gas का Adsorption अगर ज़्यादा हो तो हमें क्या करना पड़ेगा Pressure को Increase करना पड़ेगा देखिए इस Isothurn के अंदर इस Adsorption Isothurn का जो मेल मोटिव है वो है कि इन्होंने एक graph दिया था वो क्या graph था? A graph drawn between extent of adsorption and the pressure of the gas at constant temperature Basically इन्होंने graph दिया था जो कि किस किस के बीच में था extent of adsorption के बीच में और pressure of the gas के बीच में ठीक है? तो अब अगर मैं बात करूँ कि जो friendlish थे उनको ये बात पता चल गए थी कि अगर हमें adsorption of gas gas का adsorption अगर बढ़ाना है ठीक है? तो हमें pressure को भी क्या करना पड़ेगा? बढ़ाना पड़ेगा ये देखिए इसका मतलब क्या हुआ? कि जो gas है जो adsorption है gas का sorry जो adsorption of gas है वो directly proportional किसके हो गया? प्रेशर के ठीक है? प्रेशर बढ़ा adsorption of gas on the surface बढ़ गया अगर pressure घटा तो adsorption of gas on the surface घट गया ठीक है? बात समझ में आई first point अब हम जान लेते हैं कि जो graph बन रहा है वो दो चीजों के बीच में बन रहा है जैसे मैंने आपको बताया एक तो है extent of adsorption अब ये extent of adsorption है क्या? तो देखिए extent of adsorption को friend luch ने एक ratio के तरूँ represent कर रखा है जिसे हम बोलते है x by m ratio अब ये x by m ratio क्या है? देखिए x का अपन m ठीक है? x का मतलब हो गया amount of amount of adsorbit amount of adsorbit upon m का मतलब हो गया mass of adsorbit ठीक है? x by m का मतलब क्या हुआ? x का मतलब हो गया amount of adsorbit और m का मतलब हो गया mass of adsorbit और इन दोनों की ratio को ही हमने क्या बोला? extent of adsorption अब इसका मतलब आप समझे इसका सीधा सा मतलब ये है कि किसी भी mass of मतलब कितने mass of adsorbit पर ये देखिए कितने mass of adsorbit पर या फिर adsorbit की जो surface है उसके ओपर कितना amount of adsorbit जो है आकर touch में आ रहा है बात समझ ना रही है? मैं आपको इसे diagram के दूरू समझाती हूँ माल लीजी यहाँ पर एक surface है ये पूरा surface है ये जो surface है ना इसे हमने बोल दिया mass of adsorbit ठीक है? अब यहाँ पर कितना amount of adsorbit आकर कौन सी process कर रहा है? adsorbit ठीक है ना? तो उसे ही हम क्या बोलेंगे extent of adsorption और जो यहाँ पर जो भी amount आ रहा है उसे हमने x रिप्रिजेंट किया है और mass of adsorbit adsorbit को हमने small m से रिप्रिजेंट किया है तो x, y, m को हम क्या बोल रहे है extent of adsorption तो चलिए आप आगे चलते हैं इनके बीच का इस ग्राफ भी हम लोग देख लेते हैं बिसिकली जो फ्रेंड इड्स का जो तो देखिए हम लोग graph बना रहे हैं किसके किसके बीच में graph between amount of gas adsorbed and pressure of the gas ठीक है इन दो चीजों के बीच में graph बना रहे हैं आप देखिए x by m ये ratio क्या कहलाता है amount of gas adsorbed ठीक है यहां बोल सकते है extent of adsorption ठीक है और यह है pressure यहां पर मैंने ps लगाया है ps का मतलब हो रहा है कि saturate जापर saturation की situation आजाती है ठीक है ना कि जिसके आगे अगर हम pressure लगाएंगे भी तो कोई फरक नी पड़ेगा ठीक है ps ऐसा pressure जापर saturation की position आ रही है ठीक है अब अगर हम बात करें यह मैंने दो reason लिया है पहला reason दूसरा reason और यह तीसरा reason है पहला reason पहला reason जो है यहाँ पर low pressure यहाँ पर हम कैसा pressure लगा रहे है low pressure जो beach का reason है उसमें मैं लगा रहे हूं कैसा beach का intermediate कैसा pressure है intermediate अगर यहाँ की बात करें ps के बात में after saturation कैसा है high pressure यहाँ मैंने तीन reason में जो है graph को divided कर दिया है अब हम यह देखना है कि इस तीनो reason के लिए क्या क्या expression आते है x, y, m और pressure के बीचने तो देखिए बात करूँ अगर मैं कि pressure कैसा है low pressure है अगर pressure low है सीधी सी बाता अगर pressure low है तो amount of gas absorbed जो क्या होगा low होगा ठीक है ना क्या आपको पता है कि यह जो है directly proportional होता है each other तो कैसा आएगा graph कैसा आएगा एकदम straight ठीक है एकदम straight आजाएगा अगर low pressure है तो एकदम straight आएगा means to say यह दोनों आपस में proportional होगे straight in the sense ऐसे verticallyly straight ठीक है x by m और pressure जो है कैसे है एक दूसरे के proportional है तो यहाँ पर मैंने graph कैसा बना दिया एकदम proportional ठीक है अब अगर आपन बात करे इस situation में अब आप देखेंगे graph कैसा आ रहा है इस situation में अगर मैं बात करूँ तो x by m की कितनी value होगी is equal to sorry x by m जो है directly proportional है इस situation में पी के किसके पी के ठीक है और पी की value यहाँ पर हम 1 भी ले सकते हैं कोई भी करनी है x by m directly proportional to p तो मैंने आपको यह वाला graph बना कर दिखा दिया इस graph का अगर मैं mathematically अगर निकालू expression तो क्या निकलेगा x by m directly proportional to p अब जैसे ही प्रेशर थोड़ा बढ़ रहा है ठीक है तो graph कैसा आएगा पैराबोला टाइब ग्राफ आएगा कैसा आएगा पैराबोला टाइब ठीक है और intermediate pressure पर इसका expression क्या होगा x by m directly proportional to pressure की power 1 upon n ठीक है ये किसका graph है x by m directly proportional to pressure की power 1 upon n n जो है आपन इंटीजन है ठीक है जो कि depend करता है pressure of the gas पर ठीक है अब क्या हुआ यहां तक आने पर आप देखेंगे यहां से हमने start किया था यहां पर आ गए तो अब क्या होगा अगर हमने अब मैंने आपर PSB लिखा है इसका क्या मतलब हुआ कि saturation आ चुका है ठीक है saturation आ चुका है मतलब कि हमारा जो adsorbent था यूद्कि आपको पता है adsorbent के उपर जो है adsorbate वो आकर चिपक जाता है ठीक है ना चिपक जाता है तो आप मुझे एक बार बताईए इस यहां पर आते तक जो है उस adsorbent की उस adsorbent की surface पूरी खतम हो गई अगर surface खतम हो गई तो जो gas के जो molecules है अब वो कहां पर आएंगे surface पूरी खतम हो गई है ना और आपको पता है जितनी surface की सारी surface को gas में cover कर दिया है इस point पे तो अब अगर हम pressure आके लगाएंगे भी न तो भी जो adsorption की process है वो नहीं होगी मतलब कि इसके बाद saturation के बाद जो adsorption की process है वो एकदम रुप जाएगी और क्या हो जाएगी एकदम constant क्योंकि इस point पे पूरा surface जो है adsorbent का वो भर चुका है gases molecule से ठीक है अब surface खाली ही नहीं है अब आप ऐसा नहीं है कि pressure बढ़ाओगे तो adsorption बढ़ेगा नहीं होगा कुछ भी नहीं होगा अब तो high pressure आप कितना भी लगा दो saturation के बाद में इस point के बाद में और यहां पर होता है P1 ठीक है P की पावर 1 होती है उसे मैं P भी लगा सकती है और यहां पर P की पावर 0 है यहां फिर्सकों P08 भी बोलते हैं ठीक है तो यह अलग-लग situation के लिए अलग-लग expression निकल के आते हैं यह low pressure के लिए intermediate pressure के लिए और यह high pressure के लिए I hope आपको यह graph अच्छी तरीके समझ में आ रहा होगा अब हम चलते हैं थोड़ा सा आगे हम लोग इस graph के जो पाट है से low pressure, intermediate pressure and high pressure तीनों को अलग-लग हम लोग study करेंगे तो चलिए प्रट प्रट है सबसे बहले हम लोग ले रहे हैं जबके pressure कैसा था? low pressure था low pressure पे expression कैसा था? x by m directly proportional to p की पावर 1 ठीक है? अब अगर यह proportionally sign हटेगा तो क्या आएगा? x by m is equal to kp1 यह रहे है चीक है? k यहाँ पर क्या है? constant है क्या है? constant बात समझ में आई? यह expression कब के लिए है? जब low pressure हो second किस के लिए है? intermediate pressure अब इसके लिए क्या expression आया था? मैंने अभी आपको बताया x by m directly proportional to p की पावर 1 upon n ठीक है? अब अगर मैं proportionally constant का sign हटाऊंगी proportionally का proportional का sign अगर मैं हटाऊंगी तो क्या है न? k p की पावर ठीक है? अब आप हमेशा यह बात ध्यान रखेंगे जो है बात करूं 1 by n की value जो है वो लाई करेगी 0 to 1 के बीच में ठीक है? अब अगर मैं बात करूं n की value 1 to infinity तो यह दोनों terms भी आपको ध्यान में रखना है चीक है? इसके लिए expression नमारा यह है x by m is equal to k p की power 1 upon n n यहाँ पर integer है चलिए अब हम लोग start करते हैं high pressure के लिए high pressure तो यह expression क्या होगा? x by m directly proportional to p naught x by m अगर मैं यह sign अटा दूँ तो क्या आजाएगा? k p naught यह expression निकल के आता है अब आपको पता है p की power 0 का मतलब हो जाता है k रख देते हैं इसमें value क्या होगा? x by m is equal to k यह होगा और इसका directly मतलब हो जाता है यह है मतलब x by m is equal to constant और है ना? और आपके graph में भी क्या देखा था? कि जब भी high pressure आजा था after the pressure of saturation x by m का जो graph आजा था वो आजा था एकदम constant यानि एकदम straight मतलब एकदम constant ठीक है? तो यह high pressure के लिए हमारा जो है value हो गया है अब इस situation में अगर 1 by n है उसकी value क्या है? 0 है है ना? relate करोगे ना अगर इस term को किस से? पी की पावर 1 by n से तो 1 by n की value 0 है तो n की value क्या आजाएगी यहाँ पर infinite तो यह चीज़ आप जान रखेंगें कभी कभी neat में, board में और J में भी पूछ दिया जाता है अब हम लोग देखेंगे दूसरा graph अगर हम logarithm में इसको ले ले तो ठीक है? आपको पता है expression क्या था? friend rich expression x by m is equal to k p की power 1 by n basically इसी को हम क्या बोलते है इसी को हम लोग बोलते हैं friend rich adsorption isotherm इसे expression को हम बोलते हैं ठीक है? और इससे हम हमें बनाना है logarithm का graph log लेकर हम इसे graph के रूप में लिखाएंगे अगर मैं दोनों तरफ log ले ले लूँँ तो क्या हो जाएगा? log x by n is equal to log k p की power यह हो जाएगा? अब अगर हम करेंगे तो आगे क्या होगा? log k पता है ना जब भी बीच में multiply हो log हो तो यह plus में हो जाता है लग लग तो क्या होगा? log k plus log p की power n अब क्या होगा आगे? log k plus यह जो time है वो आगे आजाएगी 1 by n log p यह जाएगा ठीक है? तो expression क्या आ रहा है? log xym का की बात समझ में आई? है ना? अब इसे हम एक straight line की जो equation होती है उससे भी relate कर सकते है y is equal to c c c यहाँ पर constant है ठीक है? बात आई समझ में यह पूरा expression हमारा नितल की आता है अगर हम log में लेते हैं अब मैं आपको बताती हूँ कि इसके तुरू हमें graph कैसे रपनाता है ठीक है? तो graph किस किस के बिच बनेगा? log x by m और log p यानी pressure के बीच में तो चलिए स्टार्ट करते हैं और graph किस किस के बीच में है? log x by m के बीच में और log p के बीच में हमने yss में log x by m लिया है और इदर हमने लिया है log p यानी pressure तो देखिए अब क्या होगा? हमारे पास क्या आई थी equation? मैं उपर लिख देती हूँ log x by m is equal to log k plus 1 by n log p इसका हमें graph लेगा है graph बनागा है चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले log k यह हमारा intercept होगा यह क्या होगा हमारा intercept तो यह intercept यहां तक आएगा यानी यह हमारा intercept है मैं लिख देती हूँ log k अब जैसे बेसिकली जगर मैं graph की बात करूँ तो यहां से वह start होगा graph ऐसे graph आएगा ठीक है और यह हमारा होगा slope और slope क्या होता? 1 by n ठीक है यह हमारा graph आता log x by m और log p का कि जब हमारा slope होता है वह ऐसे होगा ठीक है, slope is equal to 1 by n यह हमारा slope है ठीक है, और intercept हमारा क्या है log की, तो इस तरीकी का पूरा हमारा graph आता है, इससे हम easily graph बना सकते हैं तो आएगोब आपको यह सारा अच्छी तरीकी से समझ में आया होगा, अगर कोई भी आपको doubt आये, तो आप comment कर सकते हैं प्रूल आपको बना सकते हैं तो आपको यह शशे हैं